Hello dear student, this is Praveen Kumar Jha, welcome to unique classes of RightWay. आज आपका इस सेशन का फर्स्ट क्लास है Macroeconomics का। न्यू सेशन आपकी है और आज आपकी है फर्स्ट क्लास। आप लोग भी प्रॉपर तरीके से रजिस्टर निकालिए और क्लास लिखिए Macroeconomics. और आप देख सकते हैं कि मैं सबसे पहले क्या लिख रखा है यहाँ पे, यूनिट थर्ड, और यूनिट थर्ड की आज पहली क्लास होगी। सारा कोर्स के लिए और कैसे पढ़ना है, क्या पढ़ना है, Macroeconomics की क्या इंपॉर्टेंस है, इन सब के लिए मैंने एक अलग से लेक्चर बनाया हुआ है, हाउ टू स्टडी मैक्रो। आप वहाँ देखेंगे ना, आपको सारा कोर्स स्ट्रक्चर, इसका इंपॉर्टेंस, क्यों पढ़ना है, आगे इसका सेमेस्टर थ्री में क्या यूटिलिटी है, सेमेस्टर फोर में क्या यूटिलिटी है, सब कुछ वहाँ मिलेगा आपको। फिर भी मैंने क्लास स्टार्ट करी तो मैं आज थोड़ा सा लिखना चाहता हूँ कि कौन-कौन से यूनिट्स आप में है। एक्चुअली फोर यूनिट्स है, चार यूनिट्स में आपका सिलेबस बटा हुआ है। देखिए जी, सबसे पहले देखिए क्लास नंबर वन, क्लास नंबर वन। आप लोग मुझे कंफर्म कर दीजिए कि आप लोगों को आवाज़ अच्छी आ रही है, तो दिक्कत तो नहीं आवाज़ में? नो सर। देखिए क्लास नंबर वन, आपका सिलेबस टोटल फोर यूनिट्स में डिस्क्राइब बटा हुआ है। यूनिट वन लिखिए, क्या है बता सकते हो कोई? यूनिट वन क्या है बताया था ना क्लास में, हाउ टू स्टडी में। यूनिट वन है नेशनल इनकम अकाउंटिंग, डिटेल बताएंगे आपको किसमें, हाउ टू स्टडी में। यूनिट टू बता सकते हैं क्या है? यूनिट टू है, यूनिट सेकंड है मनी, और यूनिट फोर, यूनिट फोर जी, और unit third determination of income बोलते हैं इसको, डिटर्मिनेशन ऑफ इनकम। इसको डिटरमिन करने का दो अप्रोच है, एक है क्लासिकल और दूसरा है कीनीशियन। वहां पे लिखा होगा क्लासिकल थ्योरी, कीनीशियन के सामने लिखा होगा इनकम एंड स्पेंडिंग।
और मैंने क्या जानकारी दी आपको बताइए अभी तक। मैंने कहा था एक और यूनिट पहले लिख लो आप। यूनिट फोर कौन सा है बोलिए जी, यूनिट फोर कौन सा है? I S L M model and fiscal policy and monetary policy. ये सारे यूनिट्स क्या हैं, इसकी क्या इंपॉर्टेंस है इस सेमेस्टर में, आने वाले सेमेस्टर में, इन सबको समेटते हुए एक separate class how to study macroeconomics semester two तो सारा डिस्कस करेंगे। आज की क्लास में डिस्कस ज़्यादा नहीं करेंगे, आज एग्जैक्टली हम अपने क्लास फर्स्ट स्टार्ट करेंगे यूनिट थर्ड का। राइट जी, राइट। बस इतना मैं बता देता हूँ जाते जाते कि अगर आप सेमेस्टर टू में Macroeconomics को इग्नोर करोगे तो आपको सेमेस्टर थ्री में फिर से सेमेस्टर टू का मैक्रो पढ़ना पड़ेगा, तब जाके सेमेस्टर थ्री हैंडल कर पाएंगे और सेमेस्टर फोर हैंडल कर पाएंगे। मानते हैं बच्चे? जानवी मानती हैं? प्रणव, आंदिया, अगर आपको मैं कभी नाम लेके पुकारूं क्लास में तो आप जवाब देंगे, तभी तो ये इंटरेक्टिव सेशन है ना। अगर आप चुपचाप सुनेंगे तो फिर तो रिकॉर्डेड भी सुन सकते हैं, क्यों? लाइव क्लास लेने के पीछे भी मकसद क्या होता है बताओ? इस सेशन को इंटरेक्टिव बनाना, बच्चों से बात करना, क्लास को इंटरेस्टिंग बनाना। यस या नो? टेल मी। अगर आप बात ही नहीं करेंगे, बिल्कुल चुपचाप रह जाएंगे तो क्या फ़ायदा हुआ? यस सर। तो ये बातें हुई, आप जरूर how to study macro two पढ़ेंगे, सॉरी macro SEM2 पढ़ेंगे, आप ज़्यादा फ़ायदा उठा पाएंगे कि आपको क्यों पढ़ना है। एक बात बता दूं कि अगर ये इतना आसान होता तो ये पेन मेरे हाथ में होता ही नहीं, मैं पढ़ाने आता ही नहीं, क्योंकि मैं डिफ़िकल्टी लेवल देखता हूँ तभी पढ़ाने आता हूँ। मुश्किल चीज़ नहीं पढ़ा सकता हूँ, सिंपल चीज़ें पढ़ाने आता ही नहीं। मुझे पता है बच्चे काफ़ी इंटेलिजेंट है, काफ़ी ब्रिलियंट है, दिल्ली यूनिवर्सिटी में पढ़ते हैं, अच्छे अच्छे स्कूल से पढ़ के आए हैं, वो सिंपल सिंपल बातें तो खुद ही हैंडल कर लेंगे। कुछ बातें होती है तभी हम क्लास में आते हैं। मान गए जी? यस सर, मान गए। मैंने कहा था आपको कि अप्रोक्सीमेटली मैं हंड्रेड परसेंट एग्जैक्टली मेजर करके नहीं बता रहा हूँ, ये जो पोर्शन आपका है ना, ये पोर्शन आपके syllabus का अप्रोक्सीमेटली मान लो थर्टी परसेंट है, और ये पोर्शन क्या है, सेवेंटी परसेंट। मार्क्स में थोड़ा ऊपर नीचे हो सकता है, सिक्सटी फाइव थर्टी फाइव भी हो सकता है, सेवेंटी थर्टी तो है ही। लेकिन अगर आप देखोगे कि फ्यूचर के लिए इन्वेस्टमेंट कहाँ है, मैं कहूँगा ये सेवेंटी परसेंट वाला पोर्शन तो समझ लो कि हंड्रेड परसेंट इन्वेस्टमेंट है, हंड्रेड परसेंट इन्वेस्टमेंट है। क्योंकि डिटर्मिनेशन ऑफ इनकम अगर आप नहीं पढ़ेंगे, I S L M model नहीं पढ़ेंगे, फिस्कल पॉलिसी मॉनेटरी पॉलिसी नहीं पढ़ेंगे, तो फिर आगे आपको दिक्कत होगी। और एक बात बताना चाहता हूँ, कई बच्चे होते हैं तो कहते हैं मैंने फिस्कल पॉलिसी मॉनेटरी पॉलिसी तो ट्वेल्थ लेवल तक पढ़ चुके हैं। मैंने पिछली क्लास में कहा था कि आप अलजेब्रा क्लास सिक्स से पढ़ना स्टार्ट करते हैं, लेकिन उसका स्टैंडर्ड क्या होता है धीरे धीरे ग्रेजुअली बढ़ता जाता है, और यहाँ तो इको ऑनर्स है, यहाँ तो बहुत ज़्यादा स्टैंडर्ड हो जाएगा इसका। राइट सर। तो अब ज़्यादा आपको मोटिवेट ना करते हुए अब मैं आज की क्लास को प्रॉपरली यहाँ पे स्टार्ट करता हूँ। और देखिए यूनिट थर्ड जो आपके सामने है ही, और इसका क्लास नंबर वन जो आपके सामने है, और यहाँ से स्टार्ट करते हैं। तो यूनिट थर्ड में दो पोर्शन इसका है, एक है यूनिट थर्ड में क्लासिकल थ्योरी और दूसरा है कीनेशियन मॉडल, जिसको इनकम एंड स्पेंडिंग बोलते हैं। बोलते हैं ना? आप मुझसे पूछोगे सर आप कौन सा स्टार्ट करोगे, क्लासिकल थ्योरी या कीनेशियन थ्योरी? बताओ कौन सा करूं? बोलो जी, आप क्या चाहते हो, कौन सा करूं? आप सही कह रहे हैं, क्लासिकल थ्योरी स्टार्टिंग वहां से करना चाहिए, लेकिन नहीं, मैं क्लासिकल थ्योरी से नहीं करूंगा, मैं करूंगा इनकम एंड स्पेंडिंग से। और जान लो वजह क्या है, क्लासिकल थ्योरी में उतना ज़्यादा पूछता भी नहीं है और उतना ज़्यादा कॉन्सेप्ट भी नहीं है, सिंपल है थोड़ा सा। लेकिन कीनेशियन में दस ग्यारह क्लासें लगेंगे। अब आप ये कहोगे सर क्लासिकल के बगैर हम कीनेशियन कैसे समझ पाएंगे? पूछो पूछो ऐसा, या पूछो पूछो ना कि सर क्लासिकल के बगैर क्या कीनेशियन समझ जाएंगे? आप नहीं बोले, मैं दो तीन बार बोलता हूँ तब आप बोलते हैं, ऐसा कैसे चलेगा? ऐसा नहीं चलेगा। जानवी कम एंड टेल मी, क्या क्लासिकल के बगैर कीनेशियन पढ़ा सकते हैं? कहोगे सर आप जानते होगे, ऑफ कोर्स पढ़ा सकते हैं, ऑफ कोर्स पढ़ा सकते हैं और पढ़ाएंगे। वेट, देखते हैं कोई एंटर कर रहा है क्लास में, स्टार्ट करते हैं। तो कहानी यहाँ से अब आगे स्टार्ट करते हैं। देखिए जी, तो मैं सबसे पहले स्टार्ट करूंगा इनकम एंड स्पेंडिंग। देखिए हेडिंग लिखिए यहाँ पे, इनकम एंड स्पेंडिंग। यहाँ से क्लास स्टार्ट करेंगे। और ये कीनेशियन मॉडल, इसको शॉर्ट रन इकोनॉमिक्स भी कहते हैं। लिखते जाओ बच्चे। लेकिन सवाल यहाँ ये है कि अगर हम थोड़ा सा क्लासिकल और कीनेशियन के बारे में आपको डिस्क्राइब नहीं करेंगे तो फिर आप ढंग से कीनेशियन भी समझ नहीं पाएंगे, आखिर कीनेशियन आया क्यों। इसके लिए मुझे थोड़ा सा क्रोनोलॉजिकली, सिस्टमेटिकली, पीरियडिकली आपको बताना पड़ेगा कि कहानी है क्या। देखो, एक ईयर है इकोनॉमिक्स के वर्ल्ड में, एक साल है जो बहुत इंपॉर्टेंट है, और वो साल है नाइनटीन नाइनटीन थर्टी, बड़ा इंपॉर्टेंट है। पिछले क्लास में मैंने किसी से पूछा था कि फर्स्ट वर्ल्ड वॉर कब हुआ था, बच्चों ने कहा था नाइनटीन फोर्टीन में स्टार्ट हुआ था और एटीन में खत्म हुआ था। यस या नो? आप जानते हो कि जब भी कभी कोई वॉर होता है इतने लार्ज स्केल पे तो इकोनॉमिक्स, इकोनॉमी में क्या आता है, रिसेशन आता है। और फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद इतना ज़बरदस्त रिसेशन आया, हाईएस्ट फॉर्म ऑफ रिसेशन को क्या बोलते हैं बताओ? डिप्रेशन बोलते हैं। और नाइनटीन थर्टी में ग्रेट डिप्रेशन आया था, इसलिए इसको जानते हैं, इसको इसलिए इस ईयर को पहचानते हैं। मान गए?
Great depression, highest form of recession, market पूरा स्लो डाउन, पूरा सो गया, प्रोडक्शन पाइलअप हो चुका है, सेल परचेज हो नहीं रहा है, प्रोडक्ट्स खत्म, सॉरी पाइलअप हो जा, होते जा रहे हैं, बिजनेसमैन सुसाइड करते जा रहे हैं दुनिया भर में, खासकर वेस्टर्न वर्ल्ड की बात मैं कर रहा हूँ। ग्रेट डिप्रेशन हुआ था 1930 पे, तो पीक पे चला गया था। स्टार्टिंग इसकी 1920, 1914 वर्ल्ड वॉर के बाद ही हो गया था। मान गए? बताओ जरा। आप देखते हैं जब भी कभी अभी वॉर लाइक सिचुएशन होती है, दुनिया भर के इकोनॉमिस्ट परेशान होने लगते हैं कि अब क्या होगा, वही होगा, रिसेशन होगा मार्केट में, जॉब्स जाएंगे लोगों के, इसलिए लोग वॉर से काफ़ी डरते हैं। एक बार जान लो, 1930 से पहले दुनिया भर में जो भी इकोनॉमिक्स चलता था उसको क्लासिकल इकोनॉमिस्ट कहते थे। क्या बोलते थे? और इस थ्योरी को नाम दिया गया क्या? Classical theory. देख लो इसको कहीं पे, क्या नाम दिया गया इसको बच्चे, बोलो ना, क्लासिकल थ्योरी। किसने नाम दिया इसका? 1930 के बाद 1936 में थ्योरी दिया कीन्स ने, और कीन्स ने ही इनको नाम दिया वो classical economist and classical theory. बात समझ गए? और कीन्स के फॉलोअर्स ने 1936 में जो कीन्स ने थ्योरी दिया उसका नाम कर दिया कीनिशियन थ्योरी। लिख ले कहीं पे इसको। इसका मतलब क्या हुआ कि हमारे पास दो मॉडल्स हो गए। नाइनटीन, 1930 से पहले के मॉडल्स को क्लासिकल थ्योरी कहा गया और उसके बाद के मॉडल्स को क्या कहा गया? कीनिशियन थ्योरी कहा गया। क्लासिकल में भी दो पार्ट हो गए, एक तो क्लासिकल ही रह गए और एक नियो क्लासिकल हो गए। आप अगर सिस्टमेटिकली पढ़ना चाहते हैं नियो क्लासिकल थ्योरी, अब ऐसा कोई भी कंक्लूजन मत ड्रॉ कर लेना कि हम थ्योरी अभी शुरुआत की, हल्का सा इंट्रोडक्शन दिए तो थ्योरी होगा, नहीं, टोटली न्यूमेरिकल्स है, सारे एग्जाम में भी न्यूमेरिकल्स ही आएंगे, जो मैं पढ़ा रहा हूँ कुछ भी नहीं आएगा। बस यहाँ इसका फायदा सिर्फ क्या है, एक सिस्टमेटिक तरीके से आपके सामने क्या होगा, सारा स्टडी होगा, आप ढंग से समझ पा रहे। नियो क्लासिकल थ्योरी कहाँ से कहाँ तक, 1920 से लेकर के 1930 को नियो क्लासिकल कहा गया। एक्चुअली 1920 एंड बिफोर को क्या कहा गया बताओ? क्लासिकल। मानते हो क्या कहा गया उसको? बोलो जल्दी से। क्लासिकल कहा गया, उससे पहले को क्लासिकल कहा गया। राइट जी। क्लासिकल थ्योरी में अगर कुछ इकोनॉमिस्ट के नाम लिखना चाहें तो लिख सकते हैं आप, जैसे कि स्मिथ है। अगर आप जानना चाहते हैं कुछ इकोनॉमिस्ट के नाम क्लासिकल थ्योरी में, आप वो भी देख सकते हैं। देखिए क्लासिकल में सबसे पहले एडम स्मिथ।
उसके बाद लिख सकते हैं आप J S Mills, David Ricardo, और नियो क्लासिकल में आगे कौन? मार्शल एंड पिगो। क्लियर बच्चे? ठीक है जी। कहोगे सर क्या ये सब जानना जरूरी है? मैं आपसे पूछता हूँ, आप बताइए मुझे। जानवी, आपको लगता है जाना जरूरी है चीज़? जानवी क्यों जाना जरूरी है भाई? देखो नाम एग्जामिनेशन तो बिल्कुल भी नहीं आएंगे, लेकिन हमें एक्चुअली हम लोग इको ऑनर्स पढ़ रहे हैं तो मुझे एक मास्टरी चाहिए यार, ऐसे नहीं होता है ना। एक्चुअली ये कहानी की शुरुआत क्यों हुई, कोई भी तुमसे पूछे बताओ जानवी मुझसे कि ग्रेट डिप्रेशन हुआ क्यों, क्या बताओगे, क्या वजह था? बोलो। 1930 में ग्रेट डिप्रेशन का वजह क्या था? हाईएस्ट फॉर्म ऑफ रिसेशन का वजह क्या था? कम ऑन, मैंने बोला है क्लास में, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर की वजह था, राइट। तो क्या ये जाना जरूरी नहीं था? क्यों हम पढ़ रहे हैं इकोनॉमिक्स? क्या हम सिर्फ मार्क्स के लिए पढ़ रहे हैं? ऐसा नहीं हो सकता। इकोनॉमिक्स ऑनर्स पढ़ रहे हैं आप, सिर्फ मार्क्स के लिए पढ़ना था तो बहुत सारे कोर्सेज और हो सकते थे आपके लिए, मानते नहीं मानते हो? और अच्छी बात है, मुझे याद आ गया, मैं एक चीज़ बताना चाहता हूँ यहाँ पे आपको। ये जितनी बातें मैं बोल रहा हूँ ना, ये सबके लिए आपके पास एक रीडिंग्स है, मेरे पास एक रीडिंग है, ये रीडिंग आपका है, आप तक पहुँच जाएगा गूगल ड्राइव के थ्रू, PDF फॉर्म में पहुँच जाएगा आप तक। रीडिंग्स आपके अपने जो रीडिंग्स जो कॉलेज से मिलते हैं उसको आप रखेंगे बेस के लिए, जानने के लिए सिलेबस क्या, अदरवाइज उससे ज़्यादा पढ़ेंगे नहीं, ज़्यादा यहाँ से पढ़ना है क्योंकि यहाँ से आपको ज़्यादा समझ में आएगा। देख रहे हो? बोलो जरा, क्लियर है? यहाँ से आपको, क्योंकि ये हमारी अपनी लैंग्वेज में है, अगर आप वहाँ पे देखेंगे रीडिंग्स ना, कॉलेज रीडिंग्स, वो सारे यूएस राइटर्स से रीडिंग्स हैं, उन्होंने अपनी फॉर्म में लिख रखा है। यहाँ पे रीडिंग्स हमारी अपनी लैंग्वेज में, मानते हो? तो ये आपको ज़्यादा अच्छा समझ में आएगा। हमारा लेक्चर सुनेंगे, फिर रीडिंग्स पढ़ेंगे, फिर इसके न्यूमेरिकल्स करेंगे, फिर क्लास आएंगे, क्लास में पूछेंगे। रिकॉर्डेड मोड में भी क्लासेस हमारे यहाँ चलती है, जो भी क्लास में पढ़ाता हूँ ना सब रिकॉर्ड करता हूँ और वही क्लासेस मैं गूगल ड्राइव पे अपलोड करता हूँ और वो आप तक पहुँचता है रिकॉर्डेड फॉर्म में भी। तो हर तरह की फैसिलिटीज आप प्रॉब्लम भी पूछ सकते हैं, व्हाट्सएप के थ्रू भी इंटरेक्ट कर सकते हैं, बहुत सारी बातें हैं, मानते हैं? बोलिए जरा। Yes sir.
ठीक है जी, आप इसके लिए अगर किसी तरह की ज़रूरत हो तो मुझे WhatsApp कर सकते हैं, मुझसे WhatsApp इंक्वायरी कर सकते हैं। WhatsApp नंबर मैं आपको दे देता हूँ, आपके पास वैसे भी है ही, आपके स्क्रीन पर दिख रहा होगा। दिख रहा है क्या WhatsApp नंबर? नहीं दिख रहा है? दिख तो रहा होगा, रिकॉर्डेड मोड में देखेंगे तो आपको दिखेगा, अदरवाइज मैं लिख देता हूँ WhatsApp नंबर हमारा 93113777। classes हमारे यहाँ सेकेंड सेमेस्टर से लेकर सारे सेमेस्टर्स की होती है। अभी सेकेंड सेमेस्टर में आपको maths stats, maths stats and economics और साथ साथ GE का मैथमेटिकल पेपर, इतने सारे पेपर अवेलेबल होंगे आपको। राइट जी, तो आपने देखा अभी कि मैंने क्या बताया कि PDF के बारे में बताई दी आपको, PDF अवेलेबल है, उसमें सारे न्यूमेरिकल्स है, उसके सॉल्यूशंस भी हैं। तरीका क्या होता है कि सारा मैं स्टार्टिंग क्रोनोलॉजिकली करता हूँ और न्यूमेरिकल्स तक पहुँचता हूँ, फिर प्रीवियस के क्वेश्चंस करता हूँ। ये पूरी कहानी है। आपने देखा कि फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद रिसेशन आया और उसके बाद इकोनॉमिक्स को नए डायमेंशन से नए तरीके से सोचना पड़ा, और नए तरीके से सोचना किसने स्टार्ट किया? कीन्स ने स्टार्ट किया। राइट। तो क्लासिकल इकोनॉमिस्ट किस कौन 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 से थे और उनके कुछ नाम मैंने आपके सामने रख दिए हैं। आपको एक चीज़ और बताना चाहता हूँ, एक्चुअली क्लासिकल इकोनॉमिक थ्योरी भी 1776 से स्टार्ट हुआ है। किसी को याद हो 1776 में क्या हुआ है, बता सकते हो कोई? शायद फोर्थ जुलाई की बात। ये अमेरिकन इंडिपेंडेंस डे है और अमेरिका के इकोनॉमिस्ट थे एडम स्मिथ। एडम स्मिथ को फादर ऑफ इकोनॉमिक्स भी कहा जाता है। इन्होंने ही इनविजिबल हैंड के कॉन्सेप्ट दिए, इन्होंने ही इकोनॉमिक्स को, क्लासिकल थ्योरी को सामने लाया और इसके बाद ढेर सारे इकोनॉमिस्ट आए, उसमें क्या करते गए, एड ऑन करते चले गए। मान गए बच्चे? राइट सर। एडम स्मिथ का काफ़ी योगदान है। हालांकि अगर इंडियन पर्सपेक्टिव में देखा जाए तो एडम स्मिथ तो 1776 की बात है, लेकिन हमारे यहाँ तो मतलब क्या कहते हैं कि बिफोर क्राइस्ट बीसी में ही हमारे यहाँ एक बहुत बड़े इकोनॉमिस्ट आए थे, उनका नाम बता सकते हो क्या, कौन थे, बता सकते हो? बहुत बड़े इकोनॉमिस्ट थे हमारे यहाँ, नाम बता सकते हो कौन थे? किसी को याद हो तो? चाणक्य नाम सुने हो? हाँ, चाणक्य सुने हो। उन्होंने फॉरेन पॉलिसीज पर इकोनॉमिक्स में बहुत अच्छी अच्छी किताबें लिख रखी है। लेकिन क्या है कि हम लोग वेस्टर्न इन्फ्लुएंस में रहते हैं तो हमें क्या होता है, आज के ज़माने की इकोनॉमिक्स पढ़नी है। आज के ज़माने में हमारे कौन है, एडम स्मिथ ही इकोनॉमिक्स के फादर कहे जाते हैं। ठीक है जी। आप कहोगे सर ये सारी बातें मुझे सुनने में बहुत अच्छा लगता है अगर हम ट्वेल्थ क्लास में होते तो, लेकिन अब देखना जस्ट हम क्या करने वाले हैं, जंप करने वाले हैं। आप कहोगे सर जब क्लासिकल थ्योरी चल ही रहा था तो ऐसी कौन सी परिस्थिति आई कि फिर कीन्स को नए तरीके से कीनेशियन थ्योरी देना पड़ा? एक बात जान लो, क्लासिकल थ्योरी और कीनिशियन थ्योरी, ये दो थ्योरी आपके सामने आ गए। अब इसको क्या बोलते हैं? इसको लॉन्ग रन भी बोलते हैं, लॉन्ग रन इकोनॉमिक्स। और इसको क्या बोलते हैं? बोलो जी, शॉर्ट रन इकोनॉमिक्स। सर जब लॉन्ग रन कॉन्सेप्ट हमारे पास था ही तो ऐसी क्या समस्या आ गई कि जो लॉन्ग रन में शॉर्ट रन में मुझे जाना पड़ा? वजह क्या था बताता हूँ आपको, सुनो। जब ग्रेट डिप्रेशन आया तो ग्रेट डिप्रेशन के बाद हमारे आउटपुट बहुत ज़्यादा थे, डिमांड काफ़ी कम थे और स्टॉक बहुत ज़्यादा क्या हो रहा था, बढ़ता जा रहा था, पाइल अप होता जा रहा था, बिजनेस बिल्कुल ठप था। अब गवर्नमेंट अगर इस डिप्रेशन को सॉल्व करना चाहता तो गवर्नमेंट किसके पास जाएगा? बताओ किसके पास जाएगा? इकोनॉमिस्ट के पास नहीं जाएगा? बताओ जानवी किसके पास गवर्नमेंट जाएगा? Please tell me. And Pranav, of course economist पास। अगर इकोनॉमिस्ट के पास गए गवर्नमेंट, उस वक्त के गवर्नमेंट, तो इकोनॉमिस्ट ने क्या कहा उसको? भाई ये ग्रेट डिप्रेशन है, इसका समाधान होगा, लेकिन कब होगा? कब होगा? लॉन्ग रन में। भाई लॉन्ग रन का मतलब क्या होता है, कितने साल में होगा बता सकते हो? लॉन्ग रन का क्या टाइम पीरियड होता है? टेल मी प्लीज विश्व। हाँ, कुछ डिसाइड नहीं कर सकते, लॉन्ग रन टाइम कुछ भी हो सकता है। अगर लॉन्ग रन में इसकी ये प्रॉब्लम सॉल्व होगा तो हो सकता है कि एक पूरी जनरेशन ही प्रॉब्लम में निकल जाए। पॉसिबल है कि नहीं? प्लीज टेल मी। अगर पूरा जनरेशन ही इस प्रॉब्लम में निकल जाएगा, ग्रेट डिप्रेशन निकल जाएगा, अनएम्प्लॉयमेंट की इतनी हाईएस्ट फॉर्म ऑफ प्रॉब्लम आ जाएगी, इतना दिक्कत होगा सोसाइटी में, तो क्या कोई सर्वाइव कर पाएंगे? धीरे धीरे सर्वाइवल प्रॉब्लम होगी नहीं? बताओ जरा, यस या नो? ये कोई जवाब नहीं हुआ फिर कि लॉन्ग रन में होगा, लॉन्ग रन का कोई टाइम पीरियड फिक्स ही नहीं है कि कब होगा। तो अल्टीमेटली फिर लास्टली नए फॉर्म ऑफ इकोनॉमिक्स आए और इनका क्रेडिट जाता है कीन्स को। इन्होंने कहा नहीं, प्रॉब्लम को तो शॉर्ट रन में ही सॉल्व करना पड़ेगा, और तब जाकर उसने शॉर्ट रन इकोनॉमिक्स का कॉन्सेप्ट सामने लाया। तो क्या हमें आज आपको समझाना नहीं चाहिए कि short run and long run में क्या डिफरेंस होगा? नहीं समझाना चाहिए? बताओ यार, टेल मी, आपको जानना होगा ना, टेल मी प्लीज। ऐसी क्या प्रॉब्लम होगी, ऐसे क्या डिफरेंसेस हुआ लॉन्ग रन इकोनॉमिक थ्योरी में, ऐसी क्या समस्या थी जिनको कि शॉर्ट रन इकोनॉमिक थ्योरी में शॉर्ट आउट किया गया और ग्रेट डिप्रेशन से प्रॉब्लम को, सॉरी, इकोनॉमी को बाहर निकाला गया। इसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा? एक साइड लिखिए क्लासिकल।
एक साइड लिखिए कीनीशियन। यहाँ से एक्चुअली आपका कॉन्सेप्ट स्टार्ट हो रहा है। एक साइड क्लासिकल, दूसरी साइड कीनीशियन। लिखिए क्लासिकल थ्योरी के सामने में लॉन्ग रन इकोनॉमिक्स भी लिख सकते हैं, कीनीशियन के सामने में शॉर्ट रन भी लिख सकते हैं। मान गए जी? आज आपको ये समझना पड़ेगा कि क्लासिकल एंड कीनीशियन में क्या डिफरेंसेस है, और तब जाके समझ पाएंगे क्लासिकल थ्योरी ने ग्रेट डिप्रेशन को सॉर्ट आउट क्यों नहीं कर पाया, उसके वजह से मार्केट में फिर डिमांड क्यों नहीं क्रिएट हो पाए, जो स्टॉक पाइलअप हो रहे थे वो क्यों नहीं क्लियर हो पाए, क्यों नहीं सेल हो पाए। आज समझ पाओगे आप, जल्दी जल्दी समझिए। यहाँ से आपके लिए एक्चुअली अब कोई हिस्टोरिकल इकोनॉमिक्स नहीं, कोई हिस्ट्री नहीं, अब यहाँ से एक्चुअली आपका कॉन्सेप्ट स्टार्ट हो रहा है। देखिए पहला पॉइंट, क्लासिकल क्या कहता है भाई, बता सकते हो क्या कहता है? क्लासिकल इकोनॉमिक्स कहता है कि रियल फैक्टर्स आर इंपॉर्टेंट। लिखिए पहले क्या कहता है क्लासिकल, लिख रहे हो? Real factors are important. Classical कहता है रियल फैक्टर्स आर इंपॉर्टेंट। और सर रियल फैक्टर्स क्या होता है, कोई बता सकते हो रियल फैक्टर क्या होता है? कमान जल्दी बताओ, कोई बता सकते हो? देखो रियल फैक्टर को समझने के लिए समझना पड़ेगा दूसरा फैक्टर कौन सा होता है। एक होता है रियल फैक्टर, दूसरा होता है नॉमिनल फैक्टर्स। मैं एग्जाम्पल से समझाऊं, जितने भी फैक्टर ऑफ प्रोडक्शंस होते हैं सारे क्या होते हैं, कम ऑन, रियल। चाहे लैंड हो, लेबर हो, एंटरप्रेन्योरशिप हो, या फिर मान लो गुड्स हो, एक्सेट्रा, जितने भी हैं रियल फैक्टर्स है। नॉमिनल फैक्टर्स में आप मनी ले सकते हैं। अब मैं आपसे पूछता हूँ छोटा सा एग्जांपल के थ्रू समझने की कोशिश करना। अगर आपके पास आपकी पॉकेट में वन लाख रुपीस है, ये वन लाख रुपीस क्या है? नॉमिनल फैक्टर्स। क्या एक लाख रुपए आपके पॉकेट में है तो क्या इससे आपका पेट भर जाएगा? कम ऑन जल्दी से इंटरेक्ट कीजिए, जल्दी से। जानवी पेट भरे पे काम चल जाएगा? एक लाख रुपए से खाना पीना हो जाएगा क्या? क्या एक लाख रुपए खाओगे? नहीं सर। क्या करोगे? उस रुपये से आप अपने किचन के राइस या वीट या व्हाटएवर आप जो खाते हो वो खरीद के लाओगे। ये जो किचन में आपके सामान है, राइस, वीट, पल्से, ये सब क्या है बताइए प्लीज। सारे रियल फैक्टर्स, सारे रियल फैक्टर्स है। तो बताइए जी बच्चे, मॉनेटरी फैक्टर्स या nominal factors and real factors में ज़्यादा इंपॉर्टेंट कौन है, बताइए प्लीज।
रियल फैक्टर ज़्यादा इंपॉर्टेंट। तो फिर ये मॉनेटरी फैक्टर्स का, मनी का क्या इंपॉर्टेंट, क्या रोल है? मनी एक मीडियम ऑफ एक्सचेंज का काम करता है। क्लासिकल इकोनॉमिक्स के हिसाब से मनी क्या काम करता है सिर्फ? Tell me, medium of exchange. जैसे जैसे क्लास आगे बढ़ेगी आपके लिए बहुत अच्छे अच्छे कॉन्सेप्ट्स आने स्टार्ट हो जाएंगे। स्टार्टिंग चाहे कहीं से भी करो, शुरुआत में 10-15 मिनट ना स्टार्टिंग में ना बेस बनाने में लग ही जाते हो लोग। और मीडियम एक्सचेंज है। और इंपॉर्टेंट क्या है? इंपॉर्टेंट है रियल फैक्टर्स। अगर आपके पास नॉमिनल फैक्टर्स हो और रियल फैक्टर्स निकालना हो तो कैसे निकालोगे? जैसे मान लो आपके पास नॉमिनल फैक्टर्स है, मनी है, ध्यान देना, उसको अगर मैं किससे डिवाइड कर दूं? प्राइस से। जैसे मान लो मैं एग्जांपल देता हूँ, सपोज करो आपके पास दो सौ रुपया है और एक कोल्ड ड्रिंक का बोतल मान लो पचास रुपये का है, कितने बोतल्स आपके पास आ जाएंगे? Four bottles. अब यहाँ आपको समझना पड़ेगा भाई, क्विक टाइम में समझना पड़ेगा क्योंकि आप इलेवन ट्वेल्थ बच्चे नहीं है। ये टू हंड्रेड कौन से फैक्टर्स बता सकते हो? ये रुपीज़ है, कौन से फैक्टर्स है? कमान जल्दी से, जानवी, प्रणव, जल्दी से, एनीवन? अरे एक ही बच्चा बोलता है और सब चले गए क्या क्लास से? नॉमिनल फैक्टर, जानवी कौन सा फैक्टर है? टू हंड्रेड रुपीज़ कौन सा फैक्टर है? नॉमिनल। और ये फोर बोटल्स क्या, फोर बोटल्स क्या है? Real factors. जानवी आप क्या खाते हो, रोटी या चावल? दोनों, दोनों कौन से फैक्टर्स हैं? Real nominal? Real factors, of course real factors. आप क्वेश्चन मार्क जैसा पूछ रही हैं आप, और उसको खरीदने के लिए क्या चाहिए आपको? पैसे। पैसे क्या है? नॉमिनल फैक्टर्स, मान गए नॉमिनल फैक्टर्स है। तो अभी मैंने कहा आपको कि फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन, जानी बताएंगी फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन ये क्या है? ये रियल है कि नॉमिनल है? टेल मी। रियल फैक्टर है। इतने सारे एग्जाम्पल दे दिए मैंने आपको। मैं क्लासिकल एंड कीनेशियन में डिफरेंस सिखाऊंगा, साथ साथ इसके अंदर यूज होने वाले बहुत सारे टर्म्स को भी एक्सप्लेन करते जाएंगे। मुझे नहीं पता आपको क्या आता है क्या नहीं आता, मुझे बस ये पता आपको कुछ नहीं आता है। बताओ मैं क्या मान के पढ़ाऊं, आपको कुछ आता है या कुछ नहीं आता? बताओ, टेल मी। कुछ नहीं आता। आपको आता है तो बहुत अच्छी बात है, आप आगे बढ़ते जाओ। मैं तो मान के पढ़ाऊंगा, डिब्बा गोल है, खाली है बिल्कुल। तो मुझे तो सब कुछ पढ़ाना पड़ेगा क्योंकि मैं सारे बच्चों को पढ़ाता हूँ, जो बहुत इंटेलिजेंट है उसको भी, जो एवरेज है उसको भी, जो साइंस बैकग्राउंड से होते हैं, जिसका इकोनॉमिकल बैकग्राउंड वीक होता है, सबको पढ़ाना होता है। अगर मैं बहुत कुछ बातों को छोड़ दूँ तो हो सकता है दो चार घंटे बचा लूँ मैं, आप ही बचा लो, कुछ फ़ायदा नहीं होगा। अगर थोड़ा ज़्यादा एक्सप्लेन कर दूँ तो दो चार, दो चार classes और लग जाएंगे, क्या फ़र्क पड़ता है? कुछ फ़र्क नहीं पड़ता। मानते हैं जी बच्चे? जानवी एंड प्रणव।
यस सर, मानते हैं सर, मानना ही पड़ेगा आपको। Real factors are the, sorry, factor of production are the real factors, right. अब ये बताओ, चलिए मनी के बारे में था, अगर मनी गोल्ड कॉइन अगर मैं लिखूं, ये कौन सा फैक्टर है? रियल नॉमिनल, ये रियल फैक्टर्स, ये रियल फैक्टर्स है गोल्ड कॉइन, ये रियल फैक्टर्स का क्वालिटी भी इसमें है, क्योंकि गोल्ड कॉइन, हाँ गोल्ड कॉइन में इटसेल्फ एक वर्थ है। देखो एक्चुअली मनी को हम नॉमिनल क्यों बोलते हैं, क्योंकि अगर गवर्नमेंट अगर बैकअप खत्म कर दे, लीगल टेंडर कैंसिल कर दे, तो मनी वर्थलेस हो जाता है। आपने 2016 की कहानी सुनी होगी अगर छोटे होंगे आप तो, नहीं सुनी है? जो हाँ नोटबंदी, जो आपके पॉकेट में पैसे हैं ना उसकी कोई वैल्यू नहीं है अगर गवर्नमेंट उसका बैकअप न ले तो, गवर्नमेंट उसको सपोर्ट ना करे तो, मानते नहीं मानते हो? लेकिन गोल्ड कॉइन ऐसा कॉइन है जिसको गवर्नमेंट की सपोर्ट की जरूरत नहीं है, उसकी वैल्यू रहेगी, मानते नहीं हो? Tell me please. Yes sir. चलिए जी, तो ये कहानी यहाँ तो हो गई। और मनी को यहाँ पे क्या कहा गया है, जो क्लासिकल इकोनॉमिस्ट है तो मनी को क्या मानता है? Money plays what? Money plays the role of, tell me please जल्दी, plays the role of medium of exchange. इसका मतलब है कि मनी की कोई और आवश्यकता नहीं है, सिर्फ मीडियम एक्सचेंज है। इसका मतलब है कि मॉनेटरी पॉलिसी की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है, monetary policy is not required. कौन कह रहा है ये चीज? इसके पॉइंट ऑफ व्यू की बात कर रहा हूं मैं अभी, बोलो ना please. Classical economist, classical economist कहता है मनी बस मनी बस मार्केट में पंप करो for the sake of what? Exchange. जो बार्टर सिस्टम है उसको खत्म करने के लिए मनी की जरूरत है सिर्फ। मनी का इकोनॉमी में कोई रोल नहीं है, प्रोडक्शन में कोई रोल नहीं है, डिमांड में कोई रोल नहीं है, मॉनेटरी पॉलिसी की कोई आवश्यकता नहीं है। कौन कहता है? कमान जल्दी से, कौन कहता है? अरे बाबा, अगर यहाँ पे ढंग से नहीं सुनोगे, ढंग से इंटरेक्ट नहीं करोगे, जवाब नहीं दोगे। अगर मैं चार बार पूछता हूँ तो एक बार बोलने में आपको क्या लगता है? बोलो जल्दी से, किसने कहा ये चीज? क्लासिकल इकोनॉमिस्ट। मान गए? मान गए सर। और ये सारी बातें इसलिए जरूरी है कि जब न्यूमेरिकल्स भी आप सॉल्व करोगे ना, तो वहां पर भी ये सारा कॉन्सेप्ट आपके दिमाग में होना चाहिए, तभी आप कर पाओगे। देखना चाहिए भाई, अभी तो 10 से 11 classes चलेंगी तब जाके ये, ये टॉपिक खत्म होगा, 10 से 11 classes. क्लियर जी? अगर मैं अब इसका सेकंड पॉइंट करूं।
क्लासिकल थ्योरी का सेकंड पॉइंट, अभी मैंने कौन सा पॉइंट कहा था? Real factors are important, monetary policy is not required, money plays only the role of what? Medium exchange. Factor of production are called real factors, like that. अगर देखो कि क्लासिकल थ्योरी का सेकंड थॉट प्रोसेस क्या है, तो क्या कहता है बताओ? क्लासिकल थ्योरी कहता है no government intervention, no government intervention. Classical theory को गवर्नमेंट से काफी चिढ़ है, कहता है गवर्नमेंट की कोई इंटरवेंशन नहीं, गवर्नमेंट की इकोनॉमिक्स में कोई जरूरत नहीं है। क्लासिकल थ्योरी ने गवर्नमेंट को इकोनॉमिक्स से क्यों बाहर किया, इसकी भी एक कहानी है। ओ कमान, ओ क्या 1776 से पहले क्या मार्केट में इकोनॉमिकल थॉट्स नहीं थे? यस या नो बताओ, थे कि नहीं थे? थे। कोई बता सकता है उस क्लासिकल थ्योरी से पहले कौन सी इकोनॉमिक्स चलती थी मार्केट में? बोल सकते हो? किसी को पता हो तो मुझे बेहद खुशी खुशी होगी। क्लासिकल इकोनॉमिक्स से पहले मार्केट में जो इकोनॉमिक्स के कॉन्सेप्ट थे वो थे मर्केंटाइलिस्ट। क्या थे वो? मर्केंटाइलिस्ट। भाई बताऊंगा आपको मर्केंटाइलिस्ट में क्या होते थे, क्या कहानी थी, उससे क्लासिकल थ्योरी में हम क्यों शिफ्ट किए, सारी कहानी होगा, पूरा बेस तैयार होगा। आपने देखा होगा जब आप कोई घर तैयार करते हैं तो सबसे पहले फाउंडेशन तैयार करने में कई दिन लग जाते हैं, फिर जाकर के ऊपर क्या होता है, रूफ एंड टेरेस बनता है। ये फाउंडेशन की बात है। और एक एक बात जो मैं क्लास में बोल रहा हूँ ना, एक एक वर्ड इंपॉर्टेंट है, एक एक वर्ड सिस्टमेटिकली आपको ना इकोनॉमिक्स का वाइड कॉन्सेप्ट देगा और एग्जैक्टली आपको ना इकोनॉमिक वर्ल्ड में सर्वाइव करवाएगा बहुत जबरदस्त तरीके से। एक एक वर्ड बहुत इंपॉर्टेंट। नो गवर्नमेंट इंटरवेंशन, कहता है गवर्नमेंट की जरूरत नहीं है, गवर्नमेंट सिर्फ इतना काम करे कि लेवल प्लेइंग फील्ड लगा दे, बना दे सिर्फ। लेवल प्लेइंग फील्ड मतलब क्या होता है कि गवर्नमेंट रहे, वो ऐसा देखे कि हर किसी को इक्वल अपॉर्चुनिटी हो काम करने की, कोई डकैती ना हो, कोई मारपीट ना हो, कोई चोरी चकारी ना हो, कोई छीना झपटी ना हो, लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन रहे, सबको इक्वल अपॉर्चुनिटी मिले। प्रोडक्शन में और डिमांड में गवर्नमेंट का कोई रोल नहीं है। कौन कह रहा है बताओ, बोलो ना प्लीज। क्लासिकल इकोनॉमिक्स, तो क्लासिकल इकोनॉमिक्स कहता है गवर्नमेंट की जो पॉलिसीज होती है उसको फिस्कल पॉलिसी बोलते हैं। तो क्लासिकल इकोनॉमिक्स कहता है नो फिस्कल पॉलिसी या fiscal policy is not required. Government role is just to create what, just to give what, level playing field. Only the job of what, government's job is what, job is just to create what, just to create level playing field.
इसका काम है सिर्फ लेवल प्लेइंग फील्ड क्रिएट करना, गवर्नमेंट को इकोनॉमिक्स में इंटरप्ट नहीं करना, इंटरफेयर नहीं करना है। मान गए जी बच्चे? राइट सर। और ये भी कहता है क्लासिकल थ्योरी कि इकोनॉमिक्स अपने आप चलता है, मार्केट अपने आप चलता है with the help of what? Invisible hand. ये तो आपने सुना होगा, कम से कम नहीं सुना है क्या बताओ? इनविजिबल हैंड के कॉन्सेप्ट से मार्केट अपने आप चलता है, किसी की जरूरत नहीं पड़ती है मार्केट को। मानते हैं बात को अच्छे? ये क्लासिकल थ्योरी कहते हैं। क्लासिकल थ्योरी के थर्ड कॉन्सेप्ट है supply create its own demand. बड़ा इंपॉर्टेंट है, क्रिएट्स इट्स ओन डिमांड। मैं आप सबसे पूछूंगा एक एक करके, पहले लिख लिखना तो मुझे। Supply create its own demand, और ये कॉन्सेप्ट दिया था, इसको बोलते हैं सेज लॉ भी बोलते हैं, Say's law. Supply creates its own demand मतलब हुआ कि आप ना डिमांड की चिंता मत करो, बस आप प्रोडक्शन करते जाओ। आप अगर मैन्युफैक्चरर हैं तो प्रोडक्शन करो, जो भी चीज़ प्रोड्यूस आप करोगे उसकी डिमांड मार्केट में होगी होगी, वो सेल होगा ही होगा। भले आपको प्राइस थोड़ा कम करना पड़े, लेकिन मार्केट में उसकी डिमांड होगी, मार्केट में वो सेल होगा। Supply create its own demand. यहाँ तो मुझे आपसे पूछना ही पड़ेगा, बताइए प्रणव क्या मतलब है इसका? Supply creates its own demand का मतलब क्या हुआ? क्रिएट कर लेगा, आप बस प्रोडक्शन करो, मैन्युफैक्चरिंग करो, चिंता मत करो। इसको और भी बढ़िया समझना तो फोर पॉइंट को समझो, फोर्थ पॉइंट को। ये कहलाता है क्या? ये कहलाता है प्रोडक्शन करो, सप्लाई करो। इसको बोलते हैं सप्लाई साइड ऑफ इकोनॉमिक्स। मतलब जो क्लासिकल थ्योरी है वो सप्लाई साइड पे, प्रोडक्शन साइड पे ज़्यादा जोर देता है, प्रोडक्शन पे ज़्यादा, क्योंकि वो कहता है कि प्रोडक्शन करोगे तभी जॉब बनेंगे, तभी लोगों के जॉब लगेंगे, प्रोडक्शन करोगे तभी लोगों को नौकरियां लगेंगी। डिमांड की चिंता मत करो, जो बनाओगे सब सेल होगा। That is this is called what? Supply side of economics. अगर कोई पूछे आपसे क्लासिकल इकोनॉमिक्स क्या है, कौन सी सप्लाई साइड या डिमांड साइड, तो क्या कहोगे? बोलो ना। अगर कोई सप्लाई साइड इकोनॉमिक्स, ये सप्लाई साइड की बात करता है, ये प्रोडक्शन साइड की बात करता है। पांचवा point, classical economics long run की बात करता है, शॉर्ट रन की बात करता है? बोलो जी। लॉन्ग रन इकोनॉमिक्स, कम ऑन जल्दी से। क्लासिकल इकोनॉमिक्स लॉन्ग रन की बात करता है, शॉर्ट रन की बात करता है? Long run economics. और एक और कॉन्सेप्ट बड़ा इंपॉर्टेंट है, क्लासिकल इकोनॉमिक्स किसकी बात करता है? फुल एम्प्लॉयमेंट लेवल की बात करता है।
ये तो बड़ा ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, very important, very very important point है ये, इसको याद रखना, full employment level. Yes yes, आपको जाना होगा मुझे पता है, ठीक है। अब देखिए, आप मेरे साथ साथ, मेरे साथ साथ आप बोलते जाइए, आपको बोलना होगा तभी मैं आगे बढ़ूंगा। बताइए, जो रिकॉर्डेड मोड में बच्चे पढ़ते हैं ना, उनको भी मेरे साथ बोलना होगा। बताइए, क्लासिकल इकोनॉमिक्स का पहला पॉइंट क्या था? कमॉन जल्दी से प्रणव या जानवी, जल्दी प्लीज। पहला क्या था? Real factors are important, nominal are not. Money का कोई रोल नहीं है, मनी का रोल क्या है बताइए please Pranav. Medium of exchange, real factors are important. हाँ, दूसरा पॉइंट क्या है जानवी बताएगी? नो गवर्नमेंट इंटरवेंशन। इसका मतलब क्या हुआ है? गवर्नमेंट की किसी भी पॉलिसी की इकोनॉमिक्स को जरूरत नहीं है, इनविजिबल हैंड के थ्रू इकोनॉमिक्स अपने आप चलेगा। आप प्रोडक्शन करो, डिमांड अपने आप होगी। थर्ड पॉइंट क्या है? Supply create its own demand. And fourth point, supply side economics. Supply करते जाओ, प्रोडक्शन करते जाओ, डिमांड की चिंता मत करो। Fifth point, long run economics. और सिक्स्थ क्या? Full employment level. ये फुल एम्प्लॉयमेंट लेवल का मतलब क्या है? इसका मतलब है कि हमारे जो फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन है, हालांकि इसको मैं डिटेल में बताऊंगा अगली क्लास में, फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन जो है ना वो फुली यूटिलाइज्ड है। फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन जैसे क्या क्या होते हैं? Land, labour, capital and entrepreneurship. जितने भी हमारे फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन है ये फुली यूटिलाइज्ड है, ये खाली नहीं है बिल्कुल। जमीन पूरा यूटिलाइज, लेबर पूरा यूटिलाइज, कैपिटल पूरा यूटिलाइज, एंटरप्रेन्योरशिप पूरा यूटिलाइज। तो सर एक्चुअली पॉसिबल है क्या ये? लॉन्ग रन में पॉसिबल है, शॉर्ट रन में ये सभी यूटिलाइज्ड नहीं होते हैं, लेकिन लॉन्ग रन में पॉसिबल है ये। अगर इन्होंने कहा कि हमारे सारे फैक्टर्स फुली यूटिलाइज्ड है, इसका मतलब मेरी प्रोडक्शन क्या बताओ जरा, प्रोडक्शन क्या है? जितना मैक्सिमम पॉसिबल है, मैक्सिमम पॉसिबल क्या बोलते हैं इसको? Full employment level of output, full employment level of output बोलते हैं। अभी इसके बारे में और भी बात होगी, बस इतना समझ लीजिए। अगर हमारे सारे फैक्टर्स फुली यूटिलाइज्ड है, जैसे मान लो, मान लो सपोज करो अपने घर की बात करो, हमारे घर में चार कमाने वाले लोग हैं, सारे काम करते हैं और फुली यूटिलाइज्ड हैं, तो जो हमारे पास इनकम आ रहा है वो क्या आ रहा है बताओ? क्या आ रहा है जी? मैक्सिमम आ रहा है, ज़्यादा आ नहीं सकता क्योंकि सारे लोग मैक्सिमम यूटिलाइज्ड।
तो क्लासिकल कहते हैं कि भाई हमारे factors of production full utilised है और जो हमारी आउटपुट है वो मैक्सिमम है, फुल एम्प्लॉयमेंट लेवल ऑफ आउटपुट है, उससे ज़्यादा आउटपुट हो नहीं सकता है। चलिए इसको हम और भी डिस्क्राइब करेंगे, इसको और भी डिस्क्राइब करेंगे, ग्राफ बना के डिस्क्राइब करेंगे, अच्छे से डिस्क्राइब करेंगे, मज़ेदार तरीके से, नई एनर्जी के साथ, नई क्लास में। लेकिन मैं उससे पहले बता देता हूँ, जो क्लासिकल इकोनॉमिक्स ने कहा उसके कॉरस्पॉन्डिंगली कीनेशियन क्या समझते हैं, उसके कॉरस्पॉन्डिंगली क्लासिकल ने जो कहा उसके कॉरस्पॉन्डिंगली कीनेशियन क्या सोचते हैं। क्या कीनेशियन के हिसाब से रियल फैक्टर इंपॉर्टेंट है? Real factor as well as nominal factors both are important. Nominal factor को बिल्कुल रिजेक्ट कर दिया था किसने? प्लीज टेल मी किसने? क्लासिकल ने। किसने कहा नहीं, nominal factors are also important. इसने कहा था मनी का काम सिर्फ मीडियम एक्सचेंज में है, लेकिन नहीं, इसने कहा नहीं, मनी का रोल है, मनी का रोल डिमांड में भी है, मनी का रोल प्रोडक्शन में भी है, इसने डिसाइड किया। और इसने कहा कि नहीं भाई, तो आप कहते हो कि मॉनेटरी पॉलिसी इंपॉर्टेंट नहीं है, monetary policy is important, monetary policy is very important. इसने कहा मॉनेटरी पॉलिसी को काफी इंपॉर्टेंट माना, जबकि इसने क्या कहा था? मॉनेटरी पॉलिसी नॉट रिक्वायर्ड। देखो इसने क्या कहा था, monetary policy is not required. Keynesian ने कहा नहीं, मॉनेटरी पॉलिसी इंपॉर्टेंट है। मतलब आरबीआई जो रही है, सेंट्रल गवर्नमेंट जो है, सेंट्रल बैंक जो रही है, सेंट्रल बैंक जो रही है, मॉनेटरी पॉलिसी तो सेंट्रल बैंक ही बनाती है ना, with the help of what, sorry government बनाती है with the help of central bank. Monetary policy government decide करती है with the help of what, central bank. ये भी जरूरी है। सेकंड पॉइंट था इसका कि नो गवर्नमेंट इंटरवेंशन, इसने कहा नहीं, government intervention is needed, government intervention, intervention is needed. इसने कहा जरूरी है भाई। इसने कहा नो फिस्कल पॉलिसी, इसने कहा नहीं, fiscal policy required, fiscal policy required. और जानते हो कीनेशियन थ्योरी को ना गवर्नमेंट बहुत पसंद करती है, किसी भी कंट्री का गवर्नमेंट पसंद करती है। पूछो क्यों पसंद करती है, बता सकते हो? कहानी बता सकते हो गवर्नमेंट क्यों पसंद करती है? क्योंकि कीनेशियन थ्योरी ने गवर्नमेंट के रोल को डिसाइड किया है, गवर्नमेंट को इकोनॉमिक्स में इंटरफेयर करने का अधिकार दे दिया है। बताओ जो गवर्नमेंट के रोल को डिसाइड कर रही है, गवर्नमेंट को इंटरफेयर करने का परमिशन दे रही है, वो ज़्यादा अच्छा है जो गवर्नमेंट को रोक रही है वो अच्छा है? बताओ प्लीज टेल मी।
ऑफ कोर्स जो गवर्नमेंट को रोल दे रही है इकोनॉमिक्स में ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। गवर्नमेंट तो चाहती है कि हमें हर जगह मौका मिले इंटरप्ट करने का। तो इसने कहा फिस्कल पॉलिसी रिक्वायर्ड। इसने कहा सप्लाई साइड इकोनॉमिक्स, इसने कहा नहीं, इसने कहा demand production side economics, demand side economics, sorry demand side economics, just इसका उल्टा, डिमांड साइड इकोनॉमिक्स। इसने कहा supply create its own demand, इसने कहा नहीं, पहले डिमांड देख लो मार्केट में है कि नहीं, तभी सप्लाई करना। क्यों जी? टेल मी प्लीज जानवी, क्या करना चाहिए? पहले डिमांड चेक करना चाहिए तभी प्रोडक्शन करना चाहिए, पहले प्रोडक्शन करना चाहिए? डिमांड चेक करना चाहिए पहले। अगर आप ऐसा मानती है कि पहले डिमांड चेक करना चाहिए फिर प्रोडक्शन करना चाहिए, तो आप कौन से थॉट प्रोसेस को मान रही है, इसको सही मान रही है? इसका मतलब प्लीज टेल मी, इसको सही मान रही है, क्लासिकल को कीनेशियन को? आपकी बातें किससे मैच करती है, क्लासिकल से कीनेशियन से? आपने डिमांड साइड इकोनॉमिक्स की बात करी, कीनेशियन से मैच कर रही है, तो इसका मतलब क्लासिकल गलत है क्या? टेल मी प्लीज। नहीं सर, क्लासिकल गलत नहीं है, क्लासिकल भी सही है। अगर गलत होते तो उसको पढ़ते ही क्यों हम? तो क्लासिकल सही है लॉन्ग रन में और कीनेशियन सही है कहाँ पे? प्लीज टेल मी, कीनेशियन सही है कहाँ पे? शॉर्ट रन में। लॉन्ग रन शॉर्ट रन क्या होता है, बात होगी इसके बारे में। इन्होंने कहा लॉन्ग रन इकोनॉमिक्स, इसने क्या कहा? Short run economics. Okay sir, क्या इसने कसम खा रखी है कि जो ये कहेगा उसका उल्टा ही होगा? बिल्कुल। इसने कहा फुल एम्प्लॉयमेंट लेवल, इसने क्या कहा? Not full employment level. इसने कहा कि full employment is not possible in short run. Short run में फुल एम्प्लॉयमेंट हो ही नहीं सकता। बताओ, आप में से कोई बता दो मुझे, प्रणव बताओ, क्या land labour capital entrepreneurship fully utilise possible है? टेल मी प्लीज। नहीं है, शॉर्ट रन में नहीं है। क्या आपको लगता है कि हमारे हिंदुस्तान में सारे फैक्टर्स फुली यूटिलाइज्ड हैं? नहीं है। और जान लो नहीं है, बहुत सारे ज़मीन खाली है, बहुत सारे लेबर खाली है, अनएम्प्लॉयमेंट कितना सारा है। कीनेशियन थ्योरी जो लिखी गई थी ना, वो एक्चुअली देखो, जो भी इकोनॉमिक्स का थ्योरी लिखा गया है वो सभी वेस्टर्न वर्ल्ड में लिखा गया है और वहाँ के मार्केट को ध्यान में रख के लिखा गया है, और वहाँ का मार्केट क्या डेवलप्ड है, ज़्यादातर डेवलप्ड। लेकिन फिर भी इंडिया में भी अप्लाई कर सकते हैं आप, तो इंडिया भी काफ़ी ज़्यादा बेटर हो चुका है पहले की पोजीशन में। मैं कह रहा हूँ कि लेकिन फिर भी आप देख सकते हो मार्केट में हमारे यहाँ भी अनएम्प्लॉयमेंट अभी भी है, लैंड अभी भी खाली है, एंटरप्रेन्योरशिप अभी भी कम है, कैपिटल कमी है, तो फुल यूटिलाइज तो हो नहीं सकते। इसने कहा कि factors of production are fully utilised. क्या factors of production fully utilise हो सकता है? Factors of production can not be fully utilized in, बोलो ना please, in short run possible नहीं है। क्या full employment level of output possible है? No. Full employment level of output is not possible in what, बोलो ना please, in short run. Just इसका उल्टा का, जो भी इसने कहा उसका जस्ट उल्टा का। मान गए बात को? प्लीज टेल मी, मान गए? तो अगर, अगर मैं कब, अभी किसी भी क्लास में अगर आप मेरे पास आते हैं और मैं आपसे पूछता हूँ कि भाई बताओ कि मेन मेन पॉइंट्स में कि भाई इसमें, इसमें क्या डिफरेंस है, तो क्या बता पाओगे आप? जल्दी बताओ। आपको एक आइडिया तो लग गया ना कि क्लासिकल इकोनॉमिक्स में क्या डिफरेंस है, लग गया ना आइडिया? क्लासिकल इकोनॉमिक्स क्या सोचती है और कीनेशियन क्या सोचती है। ये जो फुल एम्प्लॉयमेंट लेवल की कहानी है ना, हम इसको डिटेल में अगली क्लास समझाएंगे, लेकिन थोड़ा सा मैं हिंट देता हूँ आपको, हल्का सा हिंट देता हूँ। देखो जब मैं ग्राफ में दिखाऊंगा ना, ये रहेगा प्राइस और ये रहेगी आउटपुट। क्लासिकल कहता है कि हमारा ये full employment level of output है, वाई स्टार, ये मैक्सिमम है, इससे ज़्यादा हमारा आउटपुट हो ही नहीं सकता है। अगर डिमांड बढ़ेगी, अगर डिमांड बढ़ेगी, एग्रीगेट डिमांड की बात कर रहा हूं मैं, बता सकते हो क्या होगा? बोलो प्लीज। अगर मार्केट में डिमांड बढ़ेगी तो क्या होगा? प्राइस बढ़ेगा। क्लासिकल ने कितना सिंप्लीफाई कर दिया। प्रोडक्शन तो फिक्स है हमारा, अगर डिमांड मार्केट में बढ़ेगी तो प्राइस बढ़ेगा, डिमांड घटेगी तो प्राइस घट जाएगा। देख लो ना, ये पॉइंट, ये पॉइंट और ये पॉइंट देखो। और इसके कंटेम्प्रेरी कीन्स ने क्या कहा? नहीं भाई ऐसा नहीं है। इसने कहा कि नहीं, हमारा जो सप्लाई कर्व है वो ऐसे होगा, ऐसे होगा। इसको इन्होंने नाम दिया long run aggregate supply curve, L R A S. इसने नाम दिया इसको शॉर्ट रन, इसने क्या नाम दिया इसका? बोलो please, short run aggregate supply curve. मानते हो? Please tell me. कीन्स ने कहा कि भाई डिमांड जितना करना कर, कर लो, जितना करना है कर लो, जितना डिमांड करना है कर लो, एक्सक्यूज मी, प्राइस तो फिक्स है, प्राइस में कोई चेंज नहीं आने वाला है। किसने कहा? प्लीज टेल मी, किसने कहा? कीन्स ने कहा। लेकिन इन बातों को अगर और सिस्टमेटिक तरीके से, ढंग से, बढ़िया से अगर हम एक्सप्लेन करेंगे कि क्लासिकल ने ऐसा क्यों कहा और कीन्स ने ऐसा क्यों कहा, लेकिन अगर आज करेंगे तो फिर मज़ा नहीं आएगा, क्योंकि आज ये क्लास का आखिरी पाँच सात मिनट में हो जाएगा, फिर अच्छे कॉन्सेप्ट ना लास्ट में निकल जाएंगे। तो आप लोग क्या कहते हो? जानी बताइए, हम प्रणव बताइए, क्या आप कहते हो कि क्या इनको अगली क्लास में फ्रेश एनर्जी के साथ ढंग से पढ़ाना चाहिए, पढ़ाना चाहिए? Tell me please.
चलिए प्लीज़ नेक्स्ट क्लास में ढंग से पढ़ाना चाहिए, क्योंकि ग्राफ आ गए यहाँ पे, और जब ग्राफ आ गया तो वहाँ लॉजिक होगा, लॉजिक होगा तो थोड़ा एक्सप्लेन करना पड़ेगा। और जाने से पहले बता दूं मैं आपको, ये PDF मेरे नहीं है, ये PDF आपके लिए है। इसका गूगल ड्राइव आपको मिलेंगे, आप PDF डाउनलोड करेंगे, फिर मज़े से पढ़ेंगे इसको। और ये छोटा मोटा PDF नहीं, बहुत बड़ा है, ये सिर्फ एक चैप्टर का है, ऐसे कई सारे कई सारे चैप्टर्स के PDF हैं, ये आपको मिलेंगे। और ये classes अभी ओपन classes चल रही है, आप कोई बच्चा क्लास को ज्वाइन कर सकते हो, अपने फ्रेंड तक ये लिंक शेयर कर सकते हो, और साथ साथ यूट्यूब पे लेक्चर होंगे वहाँ से भी आप लिंक शेयर कर सकते हो, और ये PDF आपके पास पहुँचेंगे। किसी भी तरह की इंक्वायरी होगी, देखो सॉल्व न्यूमेरिकल्स, देखो न्यूमेरिकल्स भी आपके सामने है, किसी तरह इंक्वायरी होगी आप मुझसे पूछ सकते हैं। मोड क्या होगा हमारे यहाँ, रिकॉर्डेड मोड भी है और ऑनलाइन लाइव classes मोड भी है, और साथ साथ प्रॉब्लम्स के लिए आप हमारे इस पर भी आ सकते हैं हमारे लाइव classes में, और साथ साथ हमारे WhatsApp पे भी तो प्रॉब्लम शेयर कर सकते हैं, आपको वहाँ पे सॉल्व करेंगे। मान गए बच्चे? राइट क्वेश्चन, सारे एग्जामिनेशन क्वेश्चन भी डिस्कस होंगे एब्सोल्युटली बहुत ही सिस्टमेटिक तरीके से, और ये मानते हुए कि आपको कुछ नहीं आता है। मैं तो बिल्कुल मानता हूँ कुछ नहीं आता है। स्टार्टिंग से पढ़ाते हुए एकदम पिक तक जाएंगे हम लोग। देखो सारे न्यूमेरिकल्स मुझे कराने हैं आपको, वही सारे कराने हैं आपको। ये मत समझना कि आज मैंने क्लासिकल कीनेशियन के डिफरेंस से स्टार्ट किया बस यही चलता रहेगा। अगर आप देखना चाहते हैं हमारे लास्ट, हमारे बहुत सारे लेक्चर्स ऑलरेडी यूट्यूब पे अवेलेबल है, आप में से कोई भी बच्चा जाकर वहाँ देख सकता है, बहुत सारा अवेलेबल है। ठीक है जी, राइट। तो मैं आपसे आज की क्लास में यहीं लेता हूँ, सिर्फ और सिर्फ अगले क्लास तक के लिए। अगली क्लास में मिलेंगे तो हम ये पॉइंट लास्ट का फुल एम्प्लॉयमेंट लेवल था ना, उसको पूरा पूरा डिस्कस करेंगे, ढंग से जम के डिस्कस करेंगे। अब बड़ा मज़ेदार पॉइंट होगा। आप ये पहली क्लास को पहले पढ़ के आएंगे, जो इस क्लास को मिस किया उसके बाद सेकंड क्लास से आप फिर दोबारा ज्वाइन कर सकते हैं। आज के इतना ही, अगली क्लास से फिर मिलेंगे। God bless you all, take care, bye bye and see you.